नमस्कार मित्रों मैं प्रकाशेर कौनार की लेर्निंग में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों हम बात कर रहे थे पॉलिटिकल साइंस की कि पॉलिटिकल साइंस की अंतरकर बढ़ना क्या-क्या है और राजवेस्ता को हमने पिसली क्लास में दो बागों में विबाजित किया था एक ता हमारा सविधान और दूसरा ता सासन परनाली आज हम सविधान के अंतरकर बात करेंगे सविधान का जो हमारा पहला टोपिक होता है सविधानिक विकास तो आज हम सबसे पहले बात करेंगे सवेधानिक विकास से तो सवेधानिक विकास का मतलब क्या होता है मित्रो तो सवेधानिक विकास से हमारा मतलब यह होगा कि बारत के सवेधान इनमान से पूर्व बिटेन की सरकार द्वारा या इस्ट इंडिया कमपनी द्वारा सासन को संचालित करने के लिए जो भी अधिनियम बनाएगे जो भी एक्ट बनाएगे उन सभी बातों की जो हम चर्चा करेंगे वो करेंगे सविधान के विकास के अंतरगत तो मित्रो किसी भी देश के सविधान को समझने के लिए यदि हमें उस देश के वर्तमान या विद्धिमान सविधान को समझना है तो उसके लिए हमें उस देश के सविधान के इतियास को जानना मत पुने तो आज हम बात करेंगे सविधान के विकास की या जिसे हम सविधान के विकास के साथ सविधान का इतियास भी कहते हैं सविधान का विकास या सविधान के विकास की इतियासिक प्रस्ट भूमी तो आज का जो हमारा टोपिक रहेगा बारतिय सविधान का विकास मित्रो सविधान के विकास की बात करने से पुर्व हम यहां कुछ इसकी सामाइने रूप रेखाते करेंगे जिससे आपको सविधान के विकास को समझने में आसानी हो सके तो मित्रो सबसे पहले बात करेंगे कि बारत के सविधान का जो निर्मान होता है या सर्दान की विकास की जो कानी शुरू होती है वह इस इंडिया कंपनी की इस्तापना के साथ ही प्रारंब हो जाती है लेकिन मित्रों यहां हम बात करेंगे कि इस इंडिया कंपनी से पुर्व बारत में किसका असासन था या भारत में व्यापार के उद्दिश से कौन आये थे तो सबसे पहले यहां हम थोड़ी सी बात कर लेंगे पुर्थ गालियों की मित्रो यह है हमारा भारत समझेगा आप और मित्रो हम बात करते हैं पुर्थ गालियों की मित्रो जो हम बात करें पुर्दगालियों की या इस इंडिया कंपनी की तो इसे आप हिस्ट्री में भी पढ़ेंगे लेकिन यहां हम सविधान की विकास को सही रूप से समझने के लिए यहां पर कुछ पुर्दगालियों की चर्चा करेंगे और कुछ अंग्रेजों की चर्चा करेंगे दिखे का मित्रो पुर्दगालियों द्वारा सबसे पहले एक जो व्यापारी आता है 1498 में उसका नाम है वासको डिगामा सबसे पहले पुर्दगाली जो व्यापरी आता है वासको डिगामा बारत आता है और बारत के केरल के कालिगट बंदरगापर आता है और उस समय जो केरल का सासक था वह ता जमोरिन या जमेरिन उस समय जो केरल का सासक था जमेरिन उसके बाद में आगे हम बात करते हैं तो पुर्दगाली द्वारा पंदरा सो पांच में पंदरा सो पांच में जो पुर्दगाली वाइसरा था फ्रांसिस डी अलमोरा फ्रांसिस डी अलमोरा पुर्दगाली वाइसरा फ्रांसिस डी अलमो के निति पर इंद महासागर में या निले पानी की निती भी कहते हैं जिसे हिंद मास अगर के शेत्र में पूर्द गालियों द्वारा अपना नियंतरन स्तापित करना उसके बाद में आगे बात करें तो पंद्रासो नो में जो पूर्द गाली वायस राय होता है पुर्दगाली वायसराय अलबूरकर्क बारत आता है जो विजापूर के सुल्तान उस समय जो विजापूर का सुल्तान था आदिल शाह उस समय विजापूर के सुल्तान आदिल शाह से गोवा चीन लेता है मित्रो गोवा 1509 में जो वाइस राय अलबूर करको होता है बीजापूर के सुल्तान आदिल शाह से गोवा छिन लेता है और मित्रो ध्यान दिजिएगा गोवा बारत सरकार द्वारा या स्वतंतरता प्राप्त होने के बाद भी 1961 तक पुर्थ गालियों के निंद्रण में रहता है और 1961 में बारत सरकार द्वारा ओप्रेशन विजे के द्वारा ओप्रेशन विजे द्वारा गोवा को पुर्थ गालियों से मुक्त करवाया जाता है तो यहां तक हमने बात की कि बारत में East India Company या अंग्रेजों के आगमन से पुर्व कौन सी व्यापारिक एजन्सिया बारत आई तो East India Company से पुर्व बारत में पुर्दगाली अपना व्यापार प्रारम कर चुके थे अब हम आगे बात करते हैं कि East India Company का बारत आगमन कब होता है या अंग्रेज बारत कब आता है तो सबसे पहले मित्रों समझेगा हम बात करते हैं पंद्रा सो एक्राणों में पंद्रा सो एक्राणों में एक वेक्ति हैं जिसका नाम है डॉल्फ फिंच या रॉल्फ फिंच भी आपको देखने को मिलेगा पंद्रा सो एक्राणों में रॉल्फ फिंच वेक्ति बहारत आता है और जब ये पून जब ये पून इंगलेंड पहुंचता है तो इंगलेंड के कुछ व्यापारियों को ये कहता है इंग्लेंड के व्यापारियों को कहता है कि इस समय या उस समय विश्व का सबसे जो धनी वेकती है वह है बारत का सासक अकबर बारत का उस समय जो सासक था वह था मित्रो अकबर तो यह अंग्रेज यह अंग्रेज व्यापारियों को बताता है कि विश्व का सबसे जो धनी वेक्ती हैं विश्व का सबसे जो अमेर वेक्ती हैं वह हैं अकबर तो यह व्यापारी यह व्यापारी रोल्फ किंज की बातों में आ जाते हैं और असी व्यापारियों का शमू असी व्यापारियों का एक समू अस्ती व्यापारियों का समू उस समय ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेट प्रथम उस समय ब्रिटेन की जो महारानी होती हैं एलिजाबेट प्रथम से मिलते हैं और अपना 15 वर्षिये चार्टर अपना 15 वर्षिये चार्टर माराने एलिजाबेट प्रतम के समख से प्रस्तुत करते हैं और उस चार्टर में लिखा गया कि हम पूरिवी देशों में जायेंगे और हमारा उदेश व्यापार करना है ना की राजनेती एक बार फिर से समझिएगा कि इस इंडिया कंपनी या अंग्रेजों का बारत में आगमन किस प्रकार से होता है तो पंद्रा सो एक्राणों में एक रोल फिंच नाम का वेक्ति बारत आता है जो पुना जब इंगलेंड जाता है तो और यह व्यापार के लिए उससाइथ होते हैं तो असी व्यापारियों का एक समूँ उस समय ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेज प्रथम के समक्ष अपना पंद्रा वर्षिय चार्टर पस्तूत करते हैं और उस चार्टर में कहा गया कि हम बारत में जाएंगे या दक्षिन के एसियाई पूरीविदेशियों में जाएंगे और हमारा उदेश्च व्यापार करना है ना कि राजनती करना तो मित्रों देखेगा 31 दिसंबर 31 दिसंबर 1680 को इस चार्टर पर 31 दिसंबर 1600 को इस चार्टर पर माराने एलिजा बेद द्वारा हस्ताक्षर कर दिया जाते है और इस असी व्यापारियों का समू को एशिया के देशों में जाकर व्यापार करने की अनुमती मिल जाती है तो इस प्रकार से आप से पूझा जाये कि IST India Company की स्तापना कब होती है तो 31.ordumber 1610 को IST India Company की स्तापना माने जाती है और मित्रो जो 80 व्यापारियों का समूह होता है इसे ही बाद में इस्ट इंडिया कंपनी के नाम से जाना जाता है तो यहां तक हमने बात की कि अंग्रेज बारत कब आते हैं और किस प्रकार से कंपनी की स्थापना होती है अब हम आगे बात करते हैं कि महारानी द्वारा चार्टर पर अपने अस्ताक्षर करने के बाद अपने एक राजदूट जिसका नाम होता है केप्टन होकिंस महारानी एलिजाबेट प्रतम केप्टन होकिंस को भारत बेजती है और उस समय ध्यान दखिये गा कमपनी की स्तापना के समय जो बारत का मुगल सासक है वह हैं अकबर और जब महाराणी एलिजाबेट प्रतम द्वारा बारत में अपना जो राज़ूत बेजा जाता है उस समय बारत का जो मुगल समराट या मुगल सासक था वह था जांगी तो आगे हम देखते हैं कि किस प्रकार से महारानी एलिजाबेद द्वारा अपने प्रतम राज़ुत को भारत बेजा जाता है और उसकी मुलागात किस्ते होती हैं तो दीखिए गामितरो महारानी एलिजाबेद प्रतम द्वारा अपना जो राज़ुत हैं उसका नाम है केप्टन होकिन्स को भारत बेजा जाता है और उस समय जो भारत का मुगल समराड था वह ता जांगिर और केप्टन होकिन्स जांगिर से मिलता है केप्टन होकिन्स जांगिर से मिलता है आगरा में केप्टन होकिन्स की मुलागात जांगिर से आगरा में होती है और इसमें केप्टन होकिन्स को पूर्ण व्यापार की अनुमती तो नहीं मिलती है पूर्ण व्यापार की अनुमत मिलती है एक सामाइनी व्यापार की अनुमती मिलती है और केप्टन होकिन्स को जांगिर द्वारा सूरत में जांगिर द्वारा सूरत में जहां पर पहले से ही पूर्थ गालियों का अनियंद्रन था तो अभी आप समझ पाये होंगे कि हमने पूर्थ गालियों के बारे में क्य पुझता है शुरत आना वियापारी नियंद्रन या व्यापारी कोटी इस्तापित करने की कोशिश करता है लेकिन पूर्द85амен विरोध करते हैं तो करता है कि महाराने इलिजाबेज प्रतम को संधेस बिजवाता हैं, और संदेस में कहा गया है numa मारानी हमें व्यापार की अनुमती तो मिल गई लेकिन पूर्थ गाली हमारा विरोध कर रहे हैं तो मारानी एलिजाबेट क्या करती है कि केप्टन बैस्ट के नेत्रित्व में मारानी एलिजाबेट केप्टन बैस्ट के नेत्रित्व में अपनी एक सेना बैस्टी है और 1612 में 1612 में केप्टन बेस्ट द्वारा सूरत में पूर्दगालियों को पराजित कर दिया गया और 1613 में इस्ट इंडिया कंपनी द्वारा या केप्टन होकिंस द्वारा पूर्दगाल में अपनी प्रतम व्यापारिक कोठी पुर्दगाल द्वारा पुर्दगालियों को पराजित कर सूरत में अपनी प्रतम व्यापारिक कोठी इस्तापित कर दी गई पर्थम व्यापारिक कोठी तो मित्रो प्रस ने पूछा जाए कि इस्ट इंडिया कंपणी द्वारा या कैप्टन होकिन्स द्वारा सबसे पहले अपनी व्यापारिक कोठी कहां स्थापित की गई तो 1613 में सूरत में अपनी व्यापारी कोटी स्थापित की गई मित्रो अब हम आगे बात करते हैं कि जब East India Company की स्थापना होती है और जब अंग्रेज व्यापारी महारानी एलिजाबेज प्रतम के समक्ष अपना जो चार्टर रखते हैं और उसकी अवदी बताई गई है 15 वर्ष और उसमें कहा गया कि हम पूर्वी देशों में जाएंगे और हमारा जो उद्देश होगा व्यापार करना और वह व्यापार कितने वर्षों के लिए होगा तो 15 वर्ष के लिए तो मित्रो 1615 में इस व्यापार की अवदी पूर्ण होने वाली थी और इस समय बिटेन का जो समराड होता है जेम्स प्रथम मित्रो ध्यान दीजिएगा कमपनी की स्तापना के समय जो बिटेन की महारानी होती है इलिजाबेत प्रथम और जब कमपनी की अपनी चार्टर की जो अवदी पूर्ण हो जाती है और 1615 में बिटेन का जो समराड होता है जेम्स प्रथम ये जेम्स प्रतम क्या करता है कि कंपनी का जो चार्टर होता है उस पर अपने हस्ताक्षर करके कंपनी के व्यापार की जो अवधी होती है उसे बढ़ा देता है और जेम्स प्रथम द्वारा जो अपना प्रथम राजदूद बेजा जाता है मित्रो एलिजाबेट प्रथम द्वारा जो राजदूद बेजा जाता है उसका नाम है केप्टन होकिंस और केप्टन होकिंस की मुलाकार जांगिर से होती है और यहां पर पूर्ण व्यापार के अनुमती नहीं मिलती है यहां पर सामान्य व्यापार के अनुमती मिलती है और वह का मिलती है पुर्थ गालियो द्वारा जो सूरत पर अपना नियंतरन अस्तापित कर चुके थे वहीं पर मिलती है और युद्ध होता है और 1613 में सबसे पहले केप्टन ओकिन्स के नेत्रितु में अंग्रेजों की जो प्रतम व्यापारिक कोटी होती है वह सूरत में स्तापित की जाती है उसके बाद में आगे हम बात करते हैं कि 1615 में ब्रिटेन का जो समराड होता है जेम्स प्रतम ने इस व्यापार के चार्टर की अवधी बढ़ा कर अपने प्रतम व्यापारिक राजदूत केप्टन सर टॉमस रो को बारत बेशता है और सर टॉमस रो की उस समय मुलागात होती है जांगिर से मित्रो उस समय भी बारत का जो मुगल समराड था जांगिर था लेकिन इस समय जांगिर राजस्तान के अजमेर में आया हुआ था राजस्तान के अजमेर में आया हुआ था और यहाँ पर सर टॉमस रो की अजमेर में अकबर का किला अजमेर में अकबर का किला या जिसे हम मैगनीज दूर्ग के नाम से भी जानते हैं मैगनीज दूर्ग में अकबर के साथ सर टॉमस रो की मुलाकात होती है और यहाँ पर सर टॉमस रो को व्यापार की पूर्ण रूप से अनुमती मिल जाती है तो मित्रो इस प्रकार से अंग्रेज जोग को भारत में व्यापार की प्रतम कोटी भी स्तापित हो जाती है सामानी व्यापार की अनुमती भी मिल जाती है और दीरे दीरे सर तोमस्रो के नेत्रित में 1616 में 1616 में पूर्ण रूप से व्यापारी के अनुमती भी मिल जाती है तो इस प्रकार मित्रों अंग्रेज जो का बारत में आगमन होता है और उन्हें व्यापारी के अनुमती मिल जाती है अब अंग्रेज बारत में अपना व्यापारी क्षेत्र के साथ साथ दीरे दीरे बारत के राजिंतिक शेत्र में भी अपना शेप करना चाहते थे और बंगाल पर अपना निहंत्रन करना चाहते थे और वह एक ऐसी इस्तिति का या ऐसे अफसर का तलाश कर रहे थे कि किस प्रकार से बारत के हम राजिंतिक शेत्र में अपना शेप करें और बंगाल को अपने निहंत्र सबसे पहली जो कोटी सूरत में स्थापित होती है कि बंगाल पर अपना नियंत्रन स्तापित करना चाहते हैं कि उस समय जो सबसे बड़ा राज बंगाल था और वो बोगोलिक आर्तिक और समाजिक सभी द्रश्टी से और व्यापारिक द्रश्टी से सबसे महतुपुन था तो अब जो अंग्रेजों की अगली द्रश्टी रहती हैं वह रहती हैं बंगाल तो पुर्दगाली के बाद जब अंग्रेज अपना टार्गेट करते हैं सबसे पहले वह करते हैं बंगाल को कर देते हैं अपनी व्यापारी कोडियों को बढ़ाना शुरू कर देते हैं अपने सेटना को संगडित करते हैं तो इस प्रकार से बंगाल पर अपना निंद्रन स्थापित करना चाहते हैं और बंगाल और अंग्रेजों के बीच बंगाल और अंग्रेजों के बीच आपसी तन पहले ये दो युद्ध कौन कौन से हैं तो सबसे महत्पून युद्धों में हम बात करते हैं कि 1757 प्लासी का युद्ध प्लासी का युद्ध होता है मित्रो 1757 मित्रो प्लासी पसी मंगाल में और प्लासी के युद्ध में अंग्रेजों का जो नेत्रित कर रहा था और इधर था सीराजुदोला इधर था जो सीराजुदोला जो बंगाल का नवाब था और मित्रो इस युद्व में सीराजुदोला के सेनापती मीर जाफर द्वारा मीर जाफर द्वारा विश्वासगात कर लिया जाता है और इस युद्व में कलाईव की विजे होती हैं तो इस प्रकार अंग्रेजो की बारत में प्रतम विजय प्लासिक युद्ध को माने जाती हैं लेकिन यह विजय पूर्ण रूप से विजय नहीं थी क्यूंकि इस युद्ध में अंग्रेजो द्वारा सिराजु दोला पर एक सडियंत्र किया गया इसमें इसके तीन सेना नाय वह रही 1757 की प्लासिक की विजय उसके बाद आगे हम बात करते हैं कि अंग्रेजो द्वारा 1764 में एक मुहत्वपून युद्ध हुआ और उस युद्ध को हम नाम से जानते हैं बक्सर का युद्ध बकसर का युद 1764 मित्रो बकसर की अगर हम बात करें तो बकसर वर्तमान में बिहार में और ध्यान दिजिएगा इस युद में अंगरेजी सेना का जो नेत्रित्व करता है केप्टन मुनरो और इस और जो बारत की और से सेना बनाए गई थी उसमें था बंगाल का नवाब मीर कासिम मीर कासिम और अवद का नवाब अवद का नवाब सुजा उदोला और बारत का जो समराड था उस समय था शा आलम में तो ध्यान दिजिएगा मीर कासिम और मीर जाफर अलग वेक्ती थे सिराजु दोला और सुजा उदोला अलग वेक्ती थे और बारत का उस समय जो सा सकता शा आलम देती है तो इनकी एक सेंक्त सेना और अंग्रेजी सेना के बीच में युद होता है और इस युद में भी जो विजे होते हैं वह अंग्रेज होते हैं तो इस प्रकार मित्रों अंग्रेजों की बारत में विजे हुई और पूर्ण रूप से जो विजे मानी जाती हैं वह होती है बकसर क तो इस प्रकार अंग्रेजों ने बारत के लोगों को लगने लगा कि अंग्रेज बारत में एक व्यापार करने के लिए आए व्यापार के साथ दीरे दीरे राजनतिक शेत्र में और सेने शेत्र में अपना स्थिश्यप शूरू कर दिया तो बारत के व्यापार के साथ साथ अपना राजनतिकारी प्राडम कर चुकी हैं और कंपनी में ब्रस्टाचार व्यापत हैं कंपनी के अधिकारी अपना निजी व्यापार कर रहे हैं और कंपनी के जो वेक्तित हैं या कंपनी के जो व्यापारी हैं जब ब्रिटेन जाते हैं तो वहां के लोग भी उनसे हे द्रश्टी से देखते हैं तो इस प्रकार सासन को सही रूप से संचालित करने के लिए अब ब्रिटेन की सरकार द्वारा क्या किया जाता है कि इस इंडिया कंपनी पर नियंत्रन के लिए इस इंडिया कंपनी के नियंत्रन के लिए इन पर कुछ नियंत्रन बनाय जाते हैं उन्हें हम सवेदानिक विकास में मत्व पूर्ण अधिनियम मानते हैं और इन अधिनियमों की जो हम चर्चा करेंगे वो करेंगे दो भागों में एक होगा हमारा 1600 से 1757 तक और 1857 तक है और दूसरा होगा 1858 शे गुड़िशसो सथावन से 177 तक है मत्रों ठ्यानध्यूंधिजी का ने इन कि 1659 क्यों में कम्पनी की स्थापना होती एं और 1757 में क्रांति हो दिए 1857 की क्रांति और इस 1857 की करानती द्वारा महत्पुन परिणाम यह होता है कि इसमें सासन की सत्ता बदल जाती है और सासन की सत्ता बिटेन की सरकार या ताज के सासन के अधिना आ जाती है तो इस प्रकार इन अधिनियमों की जो हम चर्चा करेंगे, सर्दान के विकास में करेंगे, इसमें हमारा सबसे महत्पुन अधिनियम रहेगा, 1783 का रेगिलूटिंग एक्ट, 1784 का पीट्स इंडिया एक्ट, उसके बाद में 1713, 1800, 1733, और 1783, ये सबी जो अधिनियम रहेंगे इसमें हमारा महत्पुन अधिनियम रहेगा, 1858, 1935, 1919, 1909, ये सबी हमारे जो अधिनियम रहेंगे, वो सवेदान के विकास में हम आगे 20 रुप से चर्चा करेंगे, तो उमित करता हूँ मित्रो कि सवेदान के इतियास की प्रस्ट गुमी आपको समझ में आया ही होगी, और प्रस्ट से पहला जो अधिनियम पार्त किया गया था, वह था 1703 का रेगुलेटिंग एक्ट और इस रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा बारत में एक सर्वोच नियाले की गई, कंपनी पर नियंत्रन किया गया, इन सबी बातों की चर्चा आगे किकल क्लास में हम विस्ते दुब से करेंगे, बहन्यवाद करेंगे, बहन्यवाद